जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं Majorly Right. दोस्तों, Rajnath Singh जी ने फिर कार्यभार संभाल लिया है रक्षा मंत्रालय का। पहले भी रक्षा मंत्री थे, अब भी वो रक्षा मंत्री हैं। और इस सरकार की एक बात अच्छी है कि प्रधानमंत्री भी कंटिन्यूम में है, होम मिनिस्टर भी कंटिन्यूम में है, एनएसए साहब भी कंटिन्यूम में है, आपके आपके फॉरेन मिनिस्टर भी, डिफेंस। तो ये जो बड़े बड़े पोर्टफोलियो है ना, जिससे नेशनल और इंटरनेशनल फर्क पड़ता है, there is a continuity इन सब में, और ये बहुत अच्छी बात है। अब मैं आता हूं कि डिफेंस मिनिस्ट्री में खासतौर से क्या हो रहा है। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं चाहता हूं आप ये वीडियो देखें, ध्यान से समझें, और मेरे को सुझाव भी हैं, और छोटा मुंह बड़ी बात, लेकिन कह देता हूं फिर भी। देखिए साहब, ऐसा है कि Rajnath Singh जी ने 100 दिन का प्लान बोला कि तुम 100 दिन का, एक तो इनके पूरे प्लान्स होते हैं लंबे छोटे, लेकिन इमीडिएट 100 दिन के प्लान में उन्होंने बोला है कि दो तीन चीजें करनी है। वो जो 100 दिन का प्लान है उसमें आत्मनिर्भर भारत है, मैन्युफैक्चरिंग है, टारगेट्स हैं, एक्सपोर्ट टारगेट्स हैं, ये सब है। लेकिन इसके अलावा इसके अलावा मुझे लगता है कि इन्होंने जो बात करी है Veterans Welfare की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है यार। फौज देखिए, फौज लड़ती है हथियारों से, लेकिन एक बात हमें फौज में सिखाई गई थी कि the man behind the weapon is more important than the weapon itself. और ये फौज का एक मूल मंत्र है। तलवार बहुत अच्छी है, लेकिन तलवार बहुत अच्छी होने के अलावा तलवार से बेहतर होना चाहिए तलवार चलाने वाला। तलवार का एक एग्जाम्पल दिया, आजकल तो इस्तेमाल नहीं होती हैं तलवारें, लेकिन फिर भी आप लेटेस्ट वेपन सिस्टम आप ले आए, लेटेस्ट वर्ल्ड से। आपने अमेरिका से बोला कि हम लेटेस्ट ले रहे हैं यार, बेस्ट ऑफ द बेस्ट, ठीक है, लेकिन वो जो बंदा है ना जो उस हथियार को चला रहा है, वो हथियार से बेहतर है और होना भी चाहिए। जब लोग बेहतर होते हैं तो आप उनकी टेक केयर कैसे करते हैं? कई लोग ये कहते हैं कि नहीं साहब, फौज में बड़ा पैसा खर्च हो रहा है। बिल्कुल हो रहा है। जब आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं अपने परिवार के लिए, तो क्या आप ये सोचते हैं कि इंश्योरेंस पॉलिसी इतनी महंगी क्यों है? आप ये देखते हैं यार हमें क्या बेनिफिट मिल रहा है, ये बेनिफिट मिल रहा है, वो बेनिफिट मिल रहा है, ऐसा। और इंश्योरेंस पॉलिसी आपको, मेडिकल इंश्योरेंस या लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, वो इंश्योरेंस पॉलिसी आप क्यों खरीदते हैं? या लेट से मेडिकल इंश्योरेंस की पॉलिसी हो गई खासतौर से, आप क्यों खरीदते हैं? आप इसलिए खरीदते हैं कि भगवान ना करे एक दिन प्रॉब्लम हो ना, एक दिन प्रॉब्लम, तो मैं और मेरे परिवार की अच्छी जगह उनका इलाज हो जाए, कंफर्ट में अच्छे डॉक्टरों से इलाज हो जाए, इसलिए सब लोग इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं। अब दोस्तों इशू इसमें क्या है? इशू इसमें यह है कि अगर आप इंश्योरेंस पॉलिसी के प्रीमियम को आप कट डाउन करेंगे, हाँ ठीक है, आपको जहां से बेहतर मिलता है वो तो आदमी करता ही है, लेकिन विदाउट मेडिकल इंश्योरेंस, ये जो फौज है ना, फौज आपके देश का इंश्योरेंस है। आपको कॉस्ट स्ट्रीमलाइन करनी है आप जरूर करिए, लेकिन जब आप कट पे आएंगे ना, तो वो जो कट है वो देश की नेशनल सिक्योरिटी पे आप कट कर सकते हैं, बिल्कुल अधिकार है सरकार का, कोई भी सरकार हो, आपका पूरा अधिकार है कट करने का, आप करिए कट। लेकिन ये कट तब नजर आएंगे जिस दिन चीन हमला करेगा।
आप समझ लीजिए, जिस दिन चीन हमला करेगा। और चाणक्य ने कहा था कि कोशस्य बलात् सेनाएं जयते, यानी कि from the strength of the treasury the army is born. ये आज से ढाई हजार साल पहले चाणक्य कह चुके हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि और उन्होंने क्या बोला, लेकिन सबसे पहले मैं ये समझाना चाहता हूं कि ये जब आए ना वहां पे रक्षा मंत्रालय में आए तो इनको काफी लोगों ने वेलकम करा और उसमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, chief of naval staff, chief of air staff, defence secretary और you know then you have secretary ex serviceman welfare, secretary department of DRDO, chairman Samir Kamat, ये सारे वीआईपीज वहां पे उनको वेलकम करने के लिए थे। और एक और थे minister of state for defence Sanjay Seth. अब ये सारे लोग बड़े कॉम्पिटेंट हैं, चाहे वो Rajnath Singh जी हों या संजय सेठ जी हों या सारे जिनका मैंने नाम लिया, सारे सारे दे आर कॉम्पिटेंट पीपल। मेरा ये पॉइंट है कि सरकार को अपनी नीतियों में थोड़ा सा चेंज करना चाहिए। और नीतियों में क्या चेंज करना चाहिए? You should have another minister of state under the defence minister, another minister of state, preferably an ex serviceman. एक कॉम्पिटेंट एक्स सर्विसमैन आपको मिल जाएगा, आर्मी का हो, नेवी का हो, एयरफोर्स का, उसको फर्क नहीं पड़ता। And he should be minister of state for ex serviceman welfare. ये मैं सरकार को एक सुझाव देना चाहता हूं, you must have a proper minister of state, एक मंत्री, एक पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट या political appointee. He can be and he should ideally be an ex serviceman, क्योंकि देखिए बात यह है ना कि आपको डिफेंस मिनिस्ट्री चलाने के लिए यह जरूरी नहीं है कि आप डिफेंस के हों, ये जरूरी नहीं है। ये मैं मानता हूं, कई फौजी ये कहते हैं कि नहीं Defence Minister तो होना चाहिए, you know he must be, हो तो ठीक है, ना हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे इतना ज्यादा कोई मैटर नहीं होगा। लेकिन जो आपका मिनिस्टर ऑफ स्टेट है for ex serviceman welfare, veterans welfare बोलना चाहिए rather than ex serviceman welfare, veterans welfare, क्योंकि वेटरन्स में आपके, क्योंकि अभी आ, बहुत सारी there are there are lot of women who are in the army and now they are joining all ranks. पहले एक जमाने में सिर्फ अफसर होती थी, अब जवानों के रैंक से भी ज्वाइन कर रहे हैं, तो सब लोग ज्वाइन कर रहे हैं फौज। वेटरन्स वेलफेयर का एक आपका मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो जो कि खुद वेटरन हो, जिसको दुख दर्द पता हो। ये इमोशनल बातें होती हैं बड़ी फौजियों के लिए, मैं आपको बता रहा हूं, बीइंग अ फौजी आई कैन टेल यू. फौज को समझना आप, और ये जो नेता है हमारे देश में या ब्यूरोक्रेट्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप नंबर्स से ना, आप नंबर्स या डेटा से आप आर्मी को कभी नहीं समझ सकते। You can, you have to understand that organisation, you have to understand the ethos of that organisation, you have to understand the DNA. Indian Army, Navy, Air Force का डीएनए क्या है। आप जब तक इमोशनली कनेक्ट नहीं होंगे आप कभी नहीं समझ पाएंगे, आप सौ साल में नहीं समझ पाएंगे। ये अलग रहते हैं, कैंटोनमेंट में रहते हैं, इनकी सोच है, इनका एक सोचने का तरीका है, इनका एक मोटिवेशन है, इनकी देश के लिए एक भावना है। ये सब समझने वाला ही इनको मैनेज कर सकता है, जो नहीं समझ पाएगा नहीं मैनेज कर पाएगा।
एक बहुत जरूरी है, a very strong department, veterans welfare, minister of state, आप उसके ऊपर लगाइए जो डायरेक्टली Rajnath Singh जी के साथ आ, आ, काम करेंगे and also with various departments of the army, navy and air force, क्योंकि सबके अंदर वो वेटरन वेलफेयर के डिपार्टमेंट्स हैं। किसी का क्या दुख है, क्या दर्द है, क्या प्रॉब्लम है। जब एक फौजी गांव में जाता है, वो किसी भी रैंक का हो, और मैं पॉलिटिशियंस को एक बात बताना चाहता हूं, ब्यूरोक्रेट्स को एक बात बताना चाहता हूं, एक फौज का एनसीओ जाता है ना, दो फीती लगा के, तीन फीती लगा के, लांस नायक, नायक, हवलदार, चाहे वो सर्विंग हो चाहे वो रिटायर्ड हो, वो इन्फ्लुएंसर है। जैसे आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स कहते हैं ना आजकल की, ये अरे यार ये बंदा, इसके पांच लाख फॉलोअर हैं तो ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है। लोग अपने आप को कह देते हैं या लोग बोल देते हैं कि सोशल मीडिया, ये तब के इन्फ्लुएंसर हैं जब सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पैदा भी नहीं हुआ था, तब के इन्फ्लुएंसर हैं ये। जब फौजी छुट्टी पे आता है या इवन रिटायर्ड फौजी कुछ बोलता है ना, पचास लड़के बैठ के उसकी बात सुनते हैं, क्योंकि उनका सपना है फौज में जाने का, क्योंकि वो समझते। मैं ये बताना चाहता हूं कि the armed forces are the most credible organisation and the most loved organisation in India for a reason, for a reason, because every day they prove that they are worthy of that love, that adoration, that adulation. वो प्रूव करते हैं, रोज साबित करते हैं। उनका ध्यान रखना बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा। You need to have a political appointment. अच्छा, ये तो बात हो गई जो मेरा सजेशन था। अब मैं आपको बताता हूं कि इन्होंने और क्या बोला है इसमें। आ, ये इन्होंने बोला है कि under the leadership of PM Modi हमारा एम होगा कि सिक्योरिटी अपरेटस कंट्री का और उसको मजबूत करना है, self-reliance, defence मैन्युफैक्चरिंग, ये सब। और ये बोला है कि MoD को बोला है कि इंक्रीज डिफेंस एक्सपोर्ट, डिफेंस के एक्सपोर्ट को आप इंक्रीज करें, जो कि 2024 में इक्कीस हजार तिरासी करोड़ का था, अब इसको पचास हजार करोड़ का ले जाने की जरूरत है फाइनेंशियल ईयर 2029 में। ठीक है जी, यानी कि अगले पांच साल में ये पचास हजार करोड़ का हो जाएगा। और ये कह रहे हैं कि इंडिया का जो डिफेंस प्रोडक्शन है, it is expected to reach three trillion by financial year 2029। ये डिफेंस प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट की बात नहीं कर रहे, डिफेंस प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि इसको आगे ले जाने की बहुत जरूरत है। Hundred day action plan, veterans welfare एक बहुत बड़ा मेजर इशू है और अंडर Rajnath Singh लीडरशिप MoD कहते हैं the focus areas include modernising the armed forces, innovating cutting edge technology, etcetera etcetera etcetera. चलिए, और एक और चीज वो एड्रेस करेंगे, वो है जो अग्निपथ स्कीम है, जो अग्निवीर जो ज्वाइन करते हैं अग्निपथ स्कीम, उनको भी शायद ये एड्रेस करें, क्योंकि ये डिमांड, ये ये गेस वर्क चल रहा है मीडिया की तरफ से, मेरी तरफ से। उन्होंने ये नहीं बोला कि मैं एड्रेस करूंगा, लेकिन उनके जो कोलिशन पार्टनर्स हैं वो कह रहे हैं अग्निपथ के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो दोस्तों, it is coming soon. और मैं फिर आपको बता रहा हूं उस वीडियो में क्या होगा। देखिए, अग्निपथ के ऐसा नहीं है कि अग्निपथ स्कीम के सारे के सारे नुकसान हैं, फायदा एक भी नहीं है, ऐसी बात नहीं है। कोई इतना बेवकूफ नहीं है कि बोले कि नहीं नुकसान करके ही हमें, ऐसा नहीं है। पर क्या होता है कि हर चीज आपको बैलेंस करके चलनी पड़ती है। ज्यादा दूध पियोगे तो पेट खराब हो जाएगा। सब में इतनी वो नहीं होती कि इतना दूध इतना घी पचा लें, हजम कर लें, या फिर कोई ऐसी कोई हैवी गरिष्ठ चीज खा लें। तो क्या होता है कि लोग बड़े बूढ़े कह गए कि भैया जो भी करो बैलेंस में करो। वो बैलेंस क्या है अग्निवीर का, मैं समझाने की कोशिश करूंगा कि जहां पे गांव का लड़का फिर कहेगा यार मजा आ गया, गांव का लड़का यह कहेगा मजा आ गया, फौज कहेगी मजा आ गया, सरकार कहेगी मजा आ गया। ये आपको बैलेंस करके चलना पड़ेगा और मुझे लगता है कि बुद्धिमानी इसी में है अगर आप बैलेंस कर रहे हैं। वन साइडेड में हिट बैक होगा। खैर एनीवे वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन ये मेरा सुझाव है सरकार को और मैं विनती करता हूं रक्षा मंत्री जी Rajnath Singh जी से कि सर आप जरूर इसके बारे में माननीय प्रधानमंत्री जी से बात करिएगा। आपको एक और मंत्री चाहिए और वो मंत्री आपको एक्स सर्विसमैन चाहिए। वो चुनाव नहीं जीते, आप उनको राज्यसभा में डालिए, डज नॉट मैटर, और उनको आप charge दीजिए एक्स सर्विसमैन वेलफेयर का। यू लुक आफ्टर, वो खुद एक्स सर्विसमैन होंगे, ये काम बेहतर कर पाएंगे। ये मेरा सुझाव है आपको।